Hello and welcome to my YouTube channel Farha Academy. I am Farhanaz and आज हम पढ़ने वाले हैं 12th class की Flamingo बुक की poem my mother at 66 by kamala Das. My mother at 66 हमारी पोएम है जो हमारे सिलेबस में लगी हुई है। इसकी राइटर हैं kamala Das. kamala Das ये एक बहुत ही इमोशनल पोएम है। इसमें एक दर्द, एक दुख और एक डर दिखाया गया है जो कि आपको और हमको, हम सभी को वो डर होता है। एक फैमिलियर एक्ट दिखाया गया है, एक परिचित सा दर्द है, वो सभी का कॉमन डर होता है कि आप देखते हैं अगर आपकी मम्मा की तबीयत ख़राब हो जाती है या कुछ भी होता है, अगर वह सही से सो भी नहीं रही हैं या फिर वह सही से चल नहीं पा रही हैं, कुछ भी होता है तो आप उनके लिए कितना परेशान हो जाते हैं और आपको लगने लगता है कहीं इन्हें कुछ हो ना जाए, कोई बीमारी ना हो जाए या फिर कुछ ना हो जाए, मिसहैपनिंग ना हो जाए। तो वही डर इसमें kamala Das ने अपना भी दिखाया है कि वह अपनी माँ को देखती हैं और उन्हें कुछ अजीब सा महसूस होने लगता है और वह डर जाती हैं कि कहीं उनकी मदर को कुछ हो तो नहीं जाएगा। तो वही इस पोएम में दिखाया गया है। बेसिकली पोएट ने अपना डर और अपना दर्द दिखाया है, इसमें अपना दुख दिखाया है। तो चलिए हम पोएम को रीड कर लेते हैं सबसे पहले। Okay, let's begin. Okay, let's read the poem. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me, dozed, open mouthed, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she thought away and looked, but soon put that thought away and looked out at young trees sprinting. Sprinting यानी दौड़ते हुए बहुत तेज़ से, जैसे हम गाड़ी में जा रहे होते हैं और हमें बहुत सारे पेड़ लाइन से दिखते हैं, ऐसा लगता है पेड़ भी हमारी गाड़ी के साथ या फिर हमारे साथ साथ भागे चले जा रहे हैं, तो उसके लिए स्प्रिंटिंग वर्ड यूज़ होता है। The merry children spilling out of their homes, but after the airport's security check, standing a few yards away, कुछ दूरी पे खड़े होकर सिक्योरिटी चेक के बाद, standing a few yards away, I looked again at her, wan, pale as a late winter's moon, and felt that old familiar ache. वो जो मैंने आपको बताया था कि इसमें एक फैमिलियर एक है, एक कॉमन सा डर है, दुख है, तो वही बात यहाँ पर हो रही है। My childhood's fear, but all I said was see you soon amma. All I did was smile and smile and smile. By kamala Das. तो हमारी poem my mother at 66 में जो राइटर हैं उनकी चाइल्डहुड से लेके ग्रोन अप तक का एक दुख दिखाया गया है कि वो चाइल्डहुड में भी उसे फील करती थी और अब जब वो बड़ी हो गई हैं, ग्रोन अप की तरफ हैं, तब भी वो इस, इस दर्द को, इस दुख को फील कर रही हैं, तो वो दिखाया गया है। तो चलिए हम इसकी लाइन बाय लाइन समरी समझना स्टार्ट करते हैं। Okay, तो मैंने इसकी पूरी समरी पढ़कर अच्छे से बिल्कुल इजी लैंग्वेज में समरी तैयार कर ली है। तो चलिए हम देखते हैं। पिछले शुक्रवार के दिन सवेरे अपने माता पिता के घर से कोचिन आते हुए, लास्ट फ्राइडे जब वो अपने माता पिता के घर से कोचिन आ रही हैं, तब वो और उनकी माँ गाड़ी में बैठे हैं, दोनों बराबर में बैठे हैं। अपनी माँ को जो बराबर में ही बैठी हुई हैं खुले मुंह से सोते हुए देखा, उनका चेहरा किसी मुर्दे की तरह लग रहा था। जब वो अपनी माँ को जो कि उनके बराबर में बैठी हैं उन्हें देखती हैं तो उन्हें उनका मुंह चेहरा देखकर ऐसा लगता है कि जैसे किसी मुर्दे का चेहरा हो, जैसे कोई ये कोई जीवित इंसान, जीवित व्यक्ति नहीं है। ऐसा देखकर मैंने अनुभव किया कि वह कहीं दूर विचारों के संसार में प्रवेश कर गई लगती हैं और मैं डर जाती हूँ और उस विचार को फ़ौरन अपने दिमाग से निकाल फेंकती हूँ। तो ये तो ऐसा आपके, हमारे, हम सबके साथ ऐसा होता है कि हमें अगर कभी हम अपने पेरेंट्स के चेहरे पर कोई शिकन भी देखते हैं, कोई भी प्रॉब्लम देखते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि इन्हें कुछ हो ना जाए और हम फटाफट से ही उस विचार को अपने दिमाग से निकाल देते हैं। तो वही राइटर के साथ वही सिचुएशन है, उनके दिमाग में कुछ अजीब आने लगता है और वो उसे निकाल कर दिमाग से फेंक देती हैं, अपना माइंड बिल्कुल फ्रेश करने लग जाती हैं। मैं गाड़ी से पेड़ों को बहुत तेज़ी से दौड़ते हुए देखती हूँ, फिर मैं दूरी से खड़े होकर अपनी माँ को देखती हूँ। जब वह गाड़ी में बैठी हुई हैं तो जैसे कि वर्ड आया ही था स्प्रिंटिंग, दौड़ते हुए, जो पेड़ हैं उनके साथ, जो पेड़ हैं गाड़ी के साथ ऐसा लगता है कि वो साथ साथ भाग रहे हैं। तो वो उन पेड़ों को बताती हैं कि गाड़ी में से वो भागते हुए पेड़ों को देखती हैं और फिर वो गाड़ी से उतरने के बाद जब कुछ गज की दूरी पे जाकर प्लेटफॉर्म यानी एयरपोर्ट पर जब वो पहुंचती हैं, वहाँ खड़ी होती हैं और दूर से अपनी माँ को देखती हैं, वो डर जाती है और उन्हें वही दर्द महसूस होने लगता है, वही पीड़ा महसूस होने लगती है जो उन्हें बचपन में महसूस हुआ करता था। और फिर उनको बहुत सारी सोच आने लगती है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती और वो सिर्फ इतना कहती हैं सी यू सून अम्मा, और वो स्माइल करते हुए कहती हैं, मुस्कुराते हुए कहती हैं, और वो फिर मुस्कुराती हैं एंड थर्ड टाइम फिर मुस्कुराती हैं। तो यहीं पे हमारी पोएम का एंड हो जाता है। तो आई होप आपको पोएम की पूरी समरी समझ में आई होगी। तो चलिए अब हम कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स देख लेते हैं। जैसे कि एक वर्ड है फैमिलियर एक, परिचित दर्द, एक ऐसा दर्द जो उन्हें बचपन से महसूस हो रहा है, एक ऐसा दर्द जो जिसको वो बहुत जानती हैं अच्छी तरह से, वो कोई नया दर्द नहीं है, न, कोई नई पीड़ा नहीं है, नया दुख नहीं है। तो फैमिलियर एक, परिचित दर्द। स्पिलिंग यानी बाहर निकलते हुए, किसी भी चीज़ का बाहर निकलना, उसको स्पिलिंग के लिए बुलाया जाता है, स्पिलिंग यानी बाहर निकलते हुए। तो ये वही मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जो हमारी पोएम में kamala Das ने यूज़ किए हैं। कॉर्प्स यानी मुर्दा, उन्हें अपनी माँ, माँ का चेहरा जब मुर्दा जैसा लगता है तो वहाँ इस वर्ड का यूज़ होता है, कॉर्प्स मुर्दा। स्प्रिंटिंग दौड़ते हुए। तो ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, जब आप एग्ज़ाम में अपना आंसर लिखेंगे तो आपको आंसर लिखने के लिए कुछ ये वर्ड्स हैं, इनको लिखना होगा, आपका आंसर बहुत अट्रैक्टिव होगा और आपको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, समरी समझ में आई होगी। So don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.